आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
In eukaryotes RNA polymerase three transcripts. पूछा गया है कि यूकैरियोटिक सेल्स में RNA Polymerase 3 जो है वो किस चीज़ का ट्रांसक्रिप्शन करता है। तो बेसिकली क्या होता है कि RNA Polymerase 3 का बहुत ज़्यादा ही काम होता है, जिसमें उनका दो टाइप का ट्रांसक्रिप्शन या फिर हम लोग कह सकते हैं कि दो टाइप का प्रोडक्शन जो है वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है। एक होता है जो कि यहाँ पे टीआरएनए होता है जो कि ट्रांसलेशन में हेल्प करते हैं, और इसीलिए ट्रांसलेशन में टीआरएनए का प्रोडक्शन जो है वो पॉलीमरेज 3 से ही बन के आता है। और वहीं पे अगर बात करें तो eighteen S R R N A जो है ये एक ऐसा आरएनए है जो कि राइबोसोमल सब यूनिट फोर्टी एस में पाया जाता है, और ये एक्टिव सेंटर होता है जहाँ से प्रोटीन सिंथेसिस जो है वो होके सामने आता है। तो इसी वजह से इन दोनों का ही जो ट्रिगर होता है या फिर इन दोनों का ही बनावट जो होता है ट्रांसक्रिप्शन का, ये दोनों ही आरएनए पॉल 3 से होता है, यानी RNA Polymerase 3। और इसीलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बोथ 1 एंड 2, जो कि लास्ट ऑप्शन है, और उसी को हम लोग यहाँ पे टिक कर लेंगे। बाकी अगर देखा जाए तो जो five S R R N A है ये बेसिकली पाए जाते हैं इन द सिक्सटी एस सब यूनिट, और ये सिक्सटी एस में पाए जाने की वजह से इनका भी प्रोटीन सिंथेसिस में हाथ तो होता है, लेकिन आरएनए पॉल 3 जो है वो इनका ट्रांसक्रिप्शन बिल्कुल भी नहीं करते हैं। तो इसीलिए जो हमारा दो, अ, राइट आंसर है वो हो जाता है 1 और 2, और इन्हीं दोनों को इसी वजह से हम लोग फोर्थ ऑप्शन को ही यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।